हमारी सोच के बिपरीत चलने की जमता जमीन पर नहीं बलकि टेहनियों पर बिक्सित हुई इस तरहे दोनों पैरों पर चलना इंसान की नहीं बलकि एपस की खोज थी और यहाँ परस्तितियों के अनुकूल बदलते रहे कुछ चिमपैंजी और कुछ गोरिला में बिक्सित होने लगे और कुछ इंसानों के समान बिक्सित होने लगे यहाँ पूरे अफरीका में भेले हुए थे बारिस बंग होने की बज़े से यहाँ के जंगल सोखने लगे जंगल सोक जाने का असर इन पर पढ़ने लगा जिसकी बजह से इनको खाने की समस्या होने लगी और जिसकी बजह से यहाँ पेडों से उतर कर अब जमीन पर अपने कदम रखने लगे यहाँ हमारे पूर्वस थे जिन्होंने जमीन पर मानब सभ्यता का पहला कदम रखा इनका दिमाग एक सेब जितना बड़ा था और इनकी लंबाई चार फिट तक हुआ करती थी यहाँ हमारे वन्स के सबसे पहले सीधे चलने वाले प्राणी थे कई सालों के विकास के बाद यहाँ दो पैरों पर चलने लगे इससे उर्जा कम खर्चूती थी और यहाँ चलते चलते भी खाने लगे थे दो पैरों पर चलने से यहाँ अब सीधे खड़े होकर दूर दूर तक नजर रखते थे समय के साथ इनका दिमाग बिक्सित होने लगा और आगे चलकर एक नई परजाती बिक्सित हुई जिसका नाम था होमो एरेक्टस इन्होंने सबसे पहले पत्थरों को हत्यारों की तरहे इस्तेमाल करना शुरू किया जैसे ही इस मामुली से पत्थर पर धारदार किनारा बना हमारी पुर्वजों को हतोड़ा मिल गया अब यहाँ बहुत सारी काम कर सकते थे समय के साथ अब हमारे पुर्वज समयों में रहकर अन्य जानवरों का सिकार करने लगे थे होमो हेवलस परजाती ने सबसे पहले आग की खोच की यहाँ काफी बुद्धिमान थे यहाँ इनके लिए सबसे बड़ी खोच थी इन्होंने धीरे धीरे आग पर मास पकाना सीख लिया अब आग पर खाना पकाने की बजह से इसको बचाने के लिए कम उरजा खर्च होती थी जिसकी बजह से यहाँ उरजा उनके दिमाग में बिक्सित होने लगी जिससे उन्हें ज्यादा ताकत मिलने लगी करीब दो लाग साल पहले यहाँ पूरी तरह इंसानों के रूप में बन चुके थे हेलो दोस्तों अगर आपको यहाँ वीडियो पसंद आई हो तो किरपे हमारे चैनल को सस्क्राइब जरूर करें वो हमारी वीडियो को लाइक हुआ सेर करें ताकि हम और मेहनत कर सकें और हाँ हमारे चैनल के पर्मनेंट मेंबर बनने के लिए जोयन वाला बटन दबा कर अवज से जोयन हो जाए जहां आपको प्राचिन काल के इतिहास को जानना और समझना और भी सरल हो जाएगा धन्यबाद दोस्तों